Hello friends, welcome to my channel. और आप सभी कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सभी मज़े में होंगे। फ्रेंड्स, मैंने अपने लास्ट वीडियो में आपके साथ शेयर किया था कि मैंने ये लोटस के जो सीड्स हैं इनको कैसे और घर में ही ग्रो किया है, तो आप भी इनको आसानी से कर सकते हैं। तो जब ये इस कंडीशन में हो जाते हैं, इस लेवल तक ये ग्रो हो गए थे, तब तक मैंने इनको आपको बताया था कि घर में ऐसी जगह रखा है जहाँ पे इनको हल्की रोशनी वाली धूप तो आती है पर डायरेक्ट सनलाइट नहीं थी। अब इसके बाद इतनी जो इनकी ग्रोथ हो जाती है उसके बाद आपको इनको डायरेक्ट सनलाइट में रखना है, क्योंकि जो इनके लीव्स खुलते हैं उनको फिर उस वक्त प्रॉपर जो धूप होती है वो चाहिए होती है, और जितनी इनको धूप मिलेगी उतने ही अच्छे से बढ़ते हैं, नहीं तो इनकी जो स्टिक है आगे से काली होके और लीव्स भी ख़राब हो जाते हैं। तो मैं आपको इसका आगे का अपडेट दिखा रही हूँ फ्रेंड्स कि अब इसकी रूट्स देखिए आ चुकी हैं। तो लास्ट मैंने जो आप अपना वीडियो अपलोड किया है उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक भी शेयर कर दूँगी, तो आप वहाँ पर जाके देख सकते हैं। इस कंडीशन में आने के बाद अब आपको क्या करना है कि इसको मिट्टी में, मैंने बताया था कि मिट्टी का जब मैं इसका बनाऊंगी तो आपके साथ शेयर करूंगी, तो अब इसको मिट्टी में लगाना है फ्रेंड्स। तो मिट्टी में कैसे इसके लिए तैयार करना है और कैसे वो कीचड़ बनाना है और उसके बाद उसको पानी में ही रखना है। ऐसा नहीं है कि मिट्टी में जैसे नॉर्मल पौधे हमें लगाने हैं उस तरीके से नहीं लगाएंगे हम, इसको पानी में ही आपको रखना है हमेशा। तो अब इसके लिए मैंने क्या किया, ये एक मिट्टी का बर्तन ले लिया है और एक टब लिया है फ्रेंड्स, छोटा टब लिया है, और ये जो है तीस रुपये के आसपास का मिट्टी वाला पड़ा और पचास रुपये का जो है ये मेरा टब है। तो ये साइज़ बहुत ज़्यादा बड़े अभी फ़िलहाल नहीं लिए हैं, जैसे जैसे इसकी ग्रोथ होगी मैं इसको अगर बढ़ाना हुआ तो बढ़ा दूँगी। तो इसमें अब हम क्या करेंगे, एक मिट्टी की लेयर पहले लगाएंगे नीचे, और ये बर्तन आपको ऐसा लेना है जिसमें छेद ना हो। और मैं इसलिए मिट्टी वाला अलग से बना रही हूँ फ्रेंड्स, ताकि ये जो है कभी भी पानी चेंज करना हो तो आसानी से निकाला जा सके। अब इसके अंदर मैं एक वर्मी कंपोस्ट की लेयर लगा रही हूँ और ये लेयर लगाने के बाद इसके ऊपर मिट्टी की एक लेयर और लगाएंगे। तो इस तरीके से ये आप मिट्टी तैयार कर लें। आप चाहते हैं तो इसमें थोड़ी सी नीम की खली भी जो है वो शामिल कर सकते हैं। फ़िलहाल मैं सिंपल सा तैयार कर रही हूँ, बहुत ज़्यादा अभी इसको खाद वगैरह की ज़रूरत नहीं है, तो वो बाद में देंगे, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो अब इसके ऊपर एक मिट्टी की लेयर और लगा लेंगे और ये लगाने के बाद इसमें हम पानी भर देंगे। तो ये पानी जब पूरा पी लेगी उसके बाद क्या होगा, मिट्टी जो है बहुत मुलायम हो जाएगी और बहुत आसानी से इसमें हम जो ये पौधे हैं, ये बीज हैं, इसकी रूट्स जो है लगा पाएंगे और वो टूटेंगी नहीं। वरना अगर हार्ड मिट्टी में आप ज़बरदस्ती उसको धंसाने की कोशिश करेंगे तो रूट्स जो होती हैं वो टूटने का डर होता है। पानी मैं हथेली से इसलिए डाल रही हूँ फ्रेंड्स ताकि इसकी ज़्यादा मिट्टी जो है वो ऊपर ना उछले और ये जो पानी की लेयर है ऊपर वाली साफ़ सुथरी रहे। तो आपको ऐसे डाल के थोड़ी देर के लिए इसको छोड़ देना है। तो हम इसको 10-15 मिनट के लिए इसी तरीके से छोड़ देंगे। पानी जब इसका बिल्कुल साफ़ हो जाएगा या थोड़ा सा बैठ जाएगी मिट्टी, उसके बाद हम इसे लगाएंगे। तो 10-15 मिनट मैंने इसी तरीके से छोड़ दिया है। और उसके बाद देखिए मैं आपको दिखाती हूँ कि ये वाली जो हमारी कितने अच्छे से रूट्स आ चुकी हैं। आप ये देखिए इसमें कितनी बढ़िया से ग्रोथ हो चुकी है। लगभग सभी हैं उनमें आ चुकी है, कोई एक या दो ही जो हैं वो भले ही रह गए हों, बाकी सब में इस तरीके से देखिए नए पत्ते निकल आए हैं। और ये पूरी धूप में रहते थे फ्रेंड्स पूरे दिन, इनको मैंने अब इंडोर नहीं रखा था, तो ये पूरे टाइम बाहर थे। और अब देखिए हल्के हाथों से हम इसे नीचे की तरफ दबा देंगे। तो इस तरीके से आप इसको लगा दीजिए। अगर आपके ज़्यादा सीड्स हैं तो आप बड़ा बर्तन भी यूज़ कर सकते हैं। अभी मेरे थोड़े ही थे तो मैंने छोटा ही लिया है।
हल्के हाथ से आप इसको डाल के और स्लोली स्लोली जो है वो प्रेस करना है, बहुत टाइटली नहीं करना है। तो बीज जो है बस वो वही मिट्टी के अंदर जाना चाहिए, बाकी सारी जो स्टिक और ये पत्ते वगैरह हैं ये सब बाहर हैं। तो इनको हम इसी तरीके से सारे जो है उनको लगा लेते हैं और लगाने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ। और इसका पानी भी फ्रेंड्स ये है कि हफ्ते भर के अंदर आपको चेंज करना होगा। ऐसा नहीं है कि इसका पानी हमने फिल कर दिया है और वो फिर पूरे टाइम के लिए हम छोड़ दें, चेंज करना होता है। तो ये सारे भी मैंने इसमें लगाने हैं और ये सब लगा के, और ये देखिए एक जो है इसमें अभी कोई रूट्स नहीं दिख रही हैं तो मैं इसे अभी पानी में छोड़ दूँगी। जब इसकी थोड़ी सी रूट्स आ जाएंगी अच्छे से तब इसको भी इसी मिट्टी में मैं लगा दूँगी। तो ये इसमें लगाने के बाद आपको क्या करना है, जो ये हमने टब लिया है इस टब के अंदर हम इस मिट्टी वाले बर्तन को रख देंगे। वो इसलिए फ्रेंड्स के ताकि मैंने भारी ना मिट्टी वाला इसलिए भी सोच के लिया है कि जो टब है वो छोटा है मेरा तो आसानी से लुढ़के नहीं। अगर छत पे कोई डॉगी वगैरह भी कई बार आते हैं तो वो पैर लगा दे तो उसी से ना लुढ़के, इस वजह से भी मैंने मिट्टी का यूज़ किया। और मिट्टी का जो होता है प्लांट्स के लिए बहुत अच्छा होता है। तो मैं इसको इस मिट्टी की जो लेयर है इसके ऊपर तक पानी से अब भर दूँगी। तो आप जब पानी से भरें तो इस चीज़ का भी ध्यान रखें कि डायरेक्ट आपको इस जो कीचड़ तैयार किया है इसी में पाइप ऑन नहीं कर देनी है या पानी डायरेक्ट नहीं डाल देना है, आप साइड में डालिए ताकि इसकी मिट्टी बाहर ना आए। तो धीरे धीरे आप पानी डालिए। और मैंने इस तरीके से ध्यान रखा है कि जो इसकी मिट्टी है वो बाहर निकल के नहीं आएगी। साइड से मैंने पाइप लगा के और इसमें पानी भरना शुरू किया है। उसके बाद इसको पूरे दिन, पूरे दिन क्या मतलब हमेशा इसको अब धूप में रखना है, अब छाया में रखने की ज़रूरत नहीं है। तो ये पहले से भी अब जब ये ग्रोथ हो चुकी थी तो मैंने इसको बाहर रखा है। अब इतना लेयर मैं इसका पानी का फिल कर दूंगी इसमें, ताकि ये मिट्टी वाला बर्तन प्रॉपरली ढक जाए, इसमें कवर हो जाए, इसके ऊपर तक पानी आ जाएगा, उतनी लेयर पानी की हम इसमें डाल देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स इतना इसमें आना शुरू हो गया, धीरे धीरे ये आ रहा है। और उसके बाद आप इसे थोड़ा हिलाएंगे डुलाएंगे नहीं ना, छोड़ देंगे तो ये पानी अपने आप सेट हो जाता है, एकदम साफ़ सुथरा हो जाता है, नीचे मिट्टी की लेयर बैठ जाती है। तो फ्रेंड्स ये वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगती है। अगर आप लोगों को पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर किया कीजिए, और अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिए। उसमें कोई भी मतलब ऐसा नहीं है कि चार्ज लगते हैं, ये फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। तो मैं यही रिक्वेस्ट करूँगी आप लोगों से कि मेरे चैनल को भी आप लोग सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, और वीडियो पसंद आता है तो लाइक तो ज़रूर करके फ्रेंड्स कमेंट करके बताइए कि कैसा लगा आपको। तो ये देखिए इस तरीके से हमने इसे फिल कर लिया है। और इसमें अभी तो मेरे पास फ़िश नहीं है फ्रेंड्स, उसके बाद जब फ़िश होंगी तो वो भी मैं ला के इसमें और ऐड कर दूंगी, जिससे क्या होगा कि जो मच्छर वगैरह पनपते हैं ना तो उनके अंडे वगैरह हैं वो खा लेती हैं और वो सही रहता है। और ये डेकोरेशन के लिए मैंने इसमें थोड़े से लेके आई हुई थी, तो ये कछुए रख दिए हैं। ये पानी के ऊपर तैरते रहते हैं, डूबते नहीं हैं। ये भी मुझे बहुत अच्छे लगे थे। इस वक्त दिवाली के टाइम पे आपको आसानी से मार्केट में मिल जाते हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स मैं रात को दिखा रही हूँ, अब रात हो चुकी है और काफ़ी देर हो गई है, तीन से चार घंटे लगभग हो गए हैं। और ये सारी मिट्टी और पानी देखिए सेटल हो चुका है और ये कितना सुंदर लग रहा है। तो इसके बाद आगे का अपडेट जो होगा मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि मैं इसको और क्या खाद और क्या चीज़ें ऐड कर रही हूँ। तो टाइम टू टाइम मैं आपके साथ शेयर करती रहूँगी। नई जानकारी के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन पे क्लिक ज़रूर कर लीजिएगा फ्रेंड्स, ताकि मेरा नया वीडियो आपको पहली बारी में ही मिल जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय।